हलो एन वेलकम अगेन माई फ्रेंड्स एन स्टुडेंट माई सेल्फ महेंद्र देवंदा आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेटाबोलिज्म ओफ एमिनो एसिड्स एमिनो एसिड्स के मेटाबोलिज्म के बारे में बात करेंगे अब सबसे पहले हम इस वर्ड को समझते हैं कि मेटाबोलिज्म क्या होता है मेटाबोलिज्म जिसके अंतरगत कुछ पदार्तों का तूटना और कुछ पदार्तों का बनना सामिल होता है जैसे यहाँ पर Metabolism of Amino Acid है तो यानि Amino Acid का Breakdown होना जिसको हम Catabolism कहते है और जो दूसरी प्रक्रिया है उसको हम कहते है Anabolism जिसके अंतरगत Amino Acid आपस में मिलकर कुछ पदार्थ बनाते हैं जिसको हम Anabolism कहते हैं तो Amino Acid का Catabolism कैसे होता है और इनका Anabolism कैसे होता है या इन Anabolism के फल्स रूप क्या पदार्थ बनता है इसके बारे में जानेंगे अब सबसे पहले यह बात है कि Amino Acid होता क्या है तो Amino Acid यहाँ एक Structure दिखाई गई है यह एक Amino Acid है यहाँ पर यह कोई Particular Amino Acid नहीं है हम जानते हैं कि 20 Amino Acid यानि 20 Amino Acid हमारे सरीर में पाए जाते हैं जिनमें कुछ Non Essential होते हैं और कुछ Essential होते हैं लेकिन इनकी जो Basic सरचना होती है वो यहाँ पर आपको दिखाई गई है जिसमें एक Carboxyl Group होता है और दूसरा जो Group होता है उसको हम Amino Group कहते हैं इसके अलावा इसकी सरचना में एक Side Chain पाई जाती है जिसको हम R से दरसा रहे हैं R से जिसको Represent करते हैं इस R की जगे पर अगर कोई दूसरा सबस्टान से जुड़ता है जैसे कि अगर Hydrogen जुड़ता है तो यह है Glycine Amino Acid के लिए Responsible होता है यानि Glycine की Structure को बताता है ऐसे ह अगर Methane जुड़ता है इसके अलावा और दूसरे पदार्त दूसरे जो Molecules हैं जैसे कि Alcoholic Group हो सकता है सलफर युक्त कोई Group हो सकता है तो उसके आदार पर Amino Acid अलग अलग परकार के हो जाते हैं तो Amino Acid वास्ताव में इस परकार की दो सरचना तो बना रहे हैं लेकिन Amino Acid ज दीसरा Amino Acid फौर्थ और ये Amino Acid आपस में जुड़कर Protein का निर्मान करते हैं यानि जो Protein का जो निर्मान होता है वो Amino Acid की एक एक यूनिट जब आपस में मिलती है तो उसके बाद में Protein का निर्मान होता है और Protein के बारे में हम जानते हैं कि हमारे सरी में ये महत्यवप कारे करती है प्रोटीन समनत है चार प्रकार की होती है इनकी structureル basis पे इनकी सरचना क्या दार पर प्रोटीन को हम primary proteins के नाम से जानते है secondary protein होती है tersary protein होती है and quaternary proteins होती है primary protein वो होती है जिसमें amino acid आपसWatch में एक linear एक linear form में आपस में जुड़े होए रहते हैं तो वो protein की primary structure बनाती हैं अगर primary structure में आपस में folding हो जाए या seats का निर्मान हो जाए यानि helix अगर seat और seat का निर्मान होता है तो वो secondary structure का निर्मान करते हैं यानि secondary structure में कुछ bond बने होते हैं जो कि primary structure के आपस में bond के formation से secondary structure का निर्मान होता है next जो है वो है tertiary structure secondary structure में over folding होने से और disulfide bond बनने से tertiary structure का निर्मान होता है जो कि इसकी 3D structure होती है protein की जैसे कि example के तोर पर myoglobin जो protein है जो muscles में पाई जाती है वो एक tertiary protein का उधारन है ऐसे ही quaternary जो protein है अगर tertiary जो protein है इनकी एक एक unit आपस में जब मिलकर कोई structure बनाती है तो उसको हम कहते हैं quaternary structure यानि चतुर सरशना है protein की जैसे कि hemoglobin जो की oxygen को carry करता है हमारे सरीव में तो ये बात हुई proteins के बारे में तो basically हम जो जानकारी प्राप्त करना चाह रहे हैं वो amino acid के metabolism के बारे में तो हमें protein को भी जानना जरूरी है क्योंकि amino acid के द्वारा protein का निर्मान होता है और protein के degradation से amino acid का निर्मान होता है तो समझते हैं सबसे पहले सबसे पहले हम इसमें proteins के बारे में समझते है proteins are most abundant organic compound of the body हमारे सरीर में जो organic compound में सबसे अधिक मात्रा में protein पाये जाता है proteins are nitrogen containing macromolecules protein क्या है nitrogen containing macromolecules है कैसे हुआ पहले तो हम इसकी structure को देखते हैं इसको एक amino acid को में बनाता हूँ यह carboxyl group है यहां कोई भी जो side chain जूड सकता है और यह है amino group तो इसमें जो nitrogen contain जो पाये जा रहा है यह protein के पास में nitrogen containing है और macromolecules क्यों है क्योंकि जैसे यह एक amino acid हो गया ऐसे ही एक और amino acid जुडेगा इसके पास में और amino acid जुडेगा ऐसे करते करते amino acid की chain आपस में जुडती है तो यह macromolecules का निर्मान कर लेते हैं तो proteins are nitrogen containing macromolecules consisting of repeating unit of amino acid यह यह amino acid की repeating unit से पुनरावर्ती के बार-बार amino acid के आपस में जो इकाया जुडती है उसके फलसरूप protein का निर्मान होता है अब यह protein कई परकार की हो सकती है लेकिन मोटे तोर पर हम इसको दो परकार से divide कर रहे है proteins are perform static जिसको इनके कार्य के अदार पर यह static type की हो सकती है और दूसरा जो परकार है वो dynamic परकार की हो सकती है static जो proteins होती है वो structural का निर्मान करती है यह बोडी की सरचना का बनाने का काम कर रही है जैसे कि हमारी mass patient है dynamic में enzymes का निर्मान करना hormones का निर्मान करना clotting factors का निर्मान करना और receptors का निर्मान करना यह proteins के dynamic functions है receptors का मतलब cell के बाहर के तरफ जो membrane है उस पर protein से बनी हुई कुछ signaling molecules पाये जाते हैं जो receptor की तरह कार्य करते है अब proteins चूंकी बना हुआ होता है amino acid से और amino acid में एक carboxyl group होता है और एक amino group होता है तो यह दोनों ही group हमें ध्यान में रखना है इनके आदार पर proteins जो होती है उसका निर्धरन भी होता है करेगा वो किस पर आप समझ गए होंगे कि यह क्योंकि protein बना हुआ होता है amino acid पर तो यह पूरी तरह से depend होता है amino acid पर यानि nature of proteins are depends upon quantity of amino acid यानि amino acid की quantity कितनी होगी उस पर protein का nature depend करेगा कि यानि protein किस परकार की होगी quality of amino acid amino acid की quality कैसी होगी इस पर depend करेगा कि protein वैं किस परकार की होगी and sequence of amino acid और amino acid का sequence किस परकार से होगा इसके आदार पर protein का निर्दारण होता है 10 amino acid can be synthesized by the body 10 amino acid हम जानते हैं कि हमारी body में 20 amino acid 20 amino acid पाए जाते हैं उन में से 10 amino acid can be synthesized by the body वो हमारी सरीर में synthesize हो जाते हैं हमारे सरीर के द्वारा उनको बना लिया जाता है 10 amino acid को अब अगर हमारे सरीर किसी चीज को बना रहा है तो उसको हम non essential की category में रखते हैं उनको हम कहते हैं non essential amino acid amino acid जो दो टाइप है essential और non essential इसके लिए आप previous video में भी जा सकते हैं biochemistry के previous video में जो आपको channels में मिल जाएगा अब है 10 amino acid हो गए वो non essential हो गए while the rest of have to be provided in the diet लेकिन जो बचे हुए जो 10 amino acid है वो हमें अपनी diet से हमारे जो खाना होता है उससे हमें लेना पड़ता है so essential amino acid ये जो 10 जो बचे हुए होते हैं जिनको हमें food से लेना होता है उनको हम essential amino acid कहते हैं क्योंकि उनको वोजन के साथ में लेना compulsory होता है और non essential वो होगे क्योंकि वो हमारी body में पहले से synthesis हो रहे है there is no storage form of amino acid यहाँ आपको ये बात ध्यान रखनी है आप अगर कोई competition exam भी देते हैं उसके लिए भी महत्यपूर्ण बात आए कि जो amino acid होता है उसका कोई storage form नहीं होता है there is no storage form of amino acid as is the case of carbohydrates जैसे carbohydrates में glycogen storage हो जाता है यानि जो carbohydrates है वो glycogen के रूप में storage हो जाता है ऐसे ही lipids का भी storage हो जाता है वो भी triglycerols के form में storage हो जाता है लेकिन amino acid का यसाया किसी परकार का कोई storage form नहीं पाया जाता है तो ये बात आप ध्यान रखेंगे अब the excess intake of amino acid are metabolized अगर हम खाने में ज्यादा मात्रा में amino acid लेते हैं तो क्या होता है कम लेते हैं तो को हो सकता है कि protein disorder हो सकते हैं और अगर अधिक लेत तो क्या होगा our metabolize oxidize to provide energy जो amino acid है उनका oxidation हो जाएगा और उससे हमें energy मिलेगी या हो सकता है converted to glucose उसको amino acid को glucose में convert किया जा सकता है जिसको हम gluconeogenesis कहते हैं इस terminology के बारे में आप जानते होंगे gluconeogenesis यानि glucose का निर्माण जो की non-carbohydrate से अगर होता है तो हम उसको gluconeogenesis कहते हैं यहाँ पर glucose का जो निर्माण होगा वो amino acid से होगा तो इस process को हम gluconeogenesis कहते हैं यानि अगर excess मात्रा में amino acid लेते हैं तो वो glucose में convert हो सकता है या fat में भी वो convert हो सकता है the amino groups are lost as urea अब amino acid के structure में हमने जाना कि इसमें एक group होता है carboxyl end होता है और जो दूसरा end होता है उसमें amino group होता है अब यह जो amino group है वो कहां काम में आएगा इसका यह बाकी जो portion है वो हो सकता है कि वो glucose बनाने में काम में आ जाए fat बनाने में काम में आ जाए लेकिन जो amino group है वो actually urea बनाने में काम में आ जाता है या कुछ animal ऐसे होते हैं जिनमें urea बनाने में भी यह काम में आता है यानि एमिनो जो एसिड है उसका एमिनो ग्रूप यूरिय बनाने के काम में आता है अब हम समझते हैं एमिनो एसिड के मेटाबोलिस्म को मेटाबोलिस्म ओफ एमिनो एसिड्स इसमें हम इसको हम डिवाइड करते हैं Metabolism of Amino Acid are divided into two types, इसको हम दो प्रकार से डिवाइड करते हैं, एक होगा Amino Acid Catabolism, Catabolism हो रहा है और दूसरा जो है Amino Acid Anabolism, Amino Acid का Anabolism इसको कहते हैं, अब यहाँ पर आप एक बात द्यान रखेंगे, हम बात कर रहे हैं Metabolism of Amino Acid, अगर हम इसको यूं कहें कि Metabolism of Proteins, तो यह लगबख similar word है, similar बाते हैं, क्योंकि Amino Acid का जो Metabolism होगा, वही Protein का होगा, Protein का Metabolism नहीं पढ़कर हम Amino Acid का Metabolism पढ़ते हैं, क्योंकि जो Protein है, उनका निर्माण Amino Acid के द्वारा ही होता है, इसलिए हम Amino Acid पर Focus रखते हैं, इसको हम सामाने रूप से आप Metabolism of Protein भी कह सकते हैं So, हमने Metabolism of Amino Acid को दो प्रकार से डिवाइड किया, एक है Catabolism, जिसमें क्या होगा, इसमें Two Reaction सकर, इसमें दो Reaction होती है, दो अभिकरिया ही होती है, कौन-कौन सी? First है, De-Aminations, यानि De-Aminations की प्रकारिया हो रही है, और दूसरी है Trans-Aminations, ये जो दो प्रकारिया है, उसमें कुछ न कुछ पदार्तों का Degradation होता है, लेकिन एक तीसरी प्रकारिया हो रहा है, जिसको आप ध्यान में रखेंगे, ये थोड़ा सा इन से Catabolism से अलग है, इसमें De-Carboxylation होता है, Amino Acid का, और कुछ दूसरा पदार्त बनता है, वो देखेंगे हम, यानि आप Catabolism को Simply दो प्रकार से Divide कर सकते हैं, आप चाहें तो तीसरा भी सामिल कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो Mechanism होती है, वो अलग प्रकार की होती है, क्योंकि इसमें De-Carboxylase Enzyme Participate करता है So, सबसे पहले हम देखें, De-Amination, De-Amination में Removal of Amino Group, इसमें नाम से पता चल रहा है, D, यानि हटना, Delet होना Amination Amine Group, यानि इसमें जो हमारा ये एक Amino Acid दिखाया गया है, ये Carboxyl Group है, और ये Amino Group है, इसमें इस Amino Acid से ये Amino Group Release हो जाता है, हट जाता है, यानि Removal of Amino Group, किसमें, De-Amination में, इसमें क्या होता है, Formation of Ammonia and Fatty Acid, in the reaction of De-Amination, De-Amination की प्रिक्रिया में, जो की Amino Acid निकल रहा है, जो ये किस Form में निकलेगा, Ammonia की Form में निकलेगा, और जो Remaining है, वो Fatty Acid का निर्मान करता है, जिसको हम समयन तक Keto Acids भी कहते हैं, यानि Keto Acid यहाँ पर बन रहे हैं, जो एक परकार के Fatty Acids होते हैं, दूसरी जो अभी करिया है, केटाबोलिस्म की, वो है Trans Amination, इसमें भी आपको समझ में आ रहा होगा, कि Trans Amination, जो Amine Group है, उसको एक Amino Acid से दूसरे Amino Acid पर Transfer किया जाता है, यानि एक Amino Acid होगा, उसको दूसरे Amino Acid पर Transfer किया जाता है, उसमें कौन सा भाग, जो उसका Amine भाग होगा, उसको Transfer किया जाता है, यानि इसमें क्या होगा, Formation of Fatty Acid and a New Amino Acid, इसमें एक तो Fatty Acid का निर्मान होगा, साथ इसाथ एक नए Amino Acid का भी निर्मान होता है, तीसरी जो परक्रिया है, जिसको हम Decarvoxylation कह रहे हैं, इसमें Formation of Biogenic Amines का Formation होता है, इस परक्रिया को भी हम देखेंगे, दूसरा जो Metabolism का Type है, उसको हम Anabolism कहते हैं, एना का मतलब कि किसी चीज़ का Formation होना, जुड़ना, बंड़ना, Amino Acid are Converted into Protein और Proteins, जो Amino Acid होते हैं, वो आपस में जब जुड़ते हैं, उनमें Anabolic जब परक्रिया होती है, तो वो Protein का निर्मान करते हैं, ये ब कि जो Amino Acid है, उसमें दो महत्वपून ग्रूप हैं, कौन-कौन से, एक तो है Carboxyl Group, और जो दूसरा ग्रूप है, वो है Amino Group, अब इनका Future क्या होगा, यानि Metabolism में क्या बनेगा, उसको समझें, उससे पहले हम इसको समझते हैं, The Amino Group of the Amino Acid is utilized for the formation of Urea, ये जो Amino Group है, इसको यानि इसके दोरा Urea का निर्मान किया जाता है, फाइनली इसके दोरा Urea का प्रोड़क्शन होता है, हाला कि इससे पहले Ammonia बनता है, और Ammonia से बाद में जाकर Urea बनता है, Urea का formula आप जानते हैं, ये Urea है, तो Urea का जो निर्मान होता है, वो Ammonia से होता है, और Ammonia का जो निर्मान होता है, वो Amino Group से होता है, जो Urea है, जो Urea है, जो एक प्रोटीन मेटाबोलिजम का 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 एक प्रोटीन म is first converted to ketoacid, जो ये carboxyl group है, वो ketoacid में बदल जाता है, by trans amination, trans amination के द्वारा, ये carboxyl group है, या remaining जो इसका जो भाग बचा हुआ है, वो ketoacid में convert हो जाता है, अब हम समझते हैं, इसके metabolism में, जो ketoacid जो बन रहे हैं, उनका fat क्या होगा, ketoacid का मतलब समझ में आ गया होगा आपको, जो ये जो carboxyl group है, जो CWH group है, और इसमें जब हमने aminoacid में से, हमने जब amino group को निकाल दिया, इसके बाद में जो remaining है, उससे जो ketoacid बन रहा है, उसका हमारे सरीर में, एक कोसिका में उसका बवविसे क्या होगा, उसको हम समझते हैं, उसका बवविसे क्या हो सकता है, ketoacid utilized to generate energy, ketoacid को energy बनाने में में प्रियोग कर सकते हैं, कैसे, जो TCA cycle होता है, tricarboxyl acidic cycle जो होता है, crepes cycle होता है, उसमें ketoacid से energy बनाई जाती है, use for synthesis of glucose, ketoacid से glucose का निर्माण किया जा सकता है, जिसको हम gluconeogenesis क्याएंगे, क्योंकि ketoacid का निर्माण कहां से हुआ, वो aminoacid से हुआ, aminoacid से वो non-carbohydrates है, और non-carbohydrates सोर्स से जब glucose का निर्माण होता है, तो उस प्रिक्रिया को हम gluconeogenesis कहते हैं, तो ketoacid का futures वो glucose बना सकता है, next जो है, diverted for formation of fat और ketone bodies, इसके अलावा fat का निर्माण कर सकता है, और ketone bodies का निर्माण कर सकता है, next involved in the production of non-essential amino acid, इसके अलावा, ये non-essential amino acids को भी बना सकता है, और वो कैसे बनाएगा, वो trans-emination की प्रिक्रिया के द्वारा बनाएगा, ये अभी आगी reaction से हम समझेंगे कि, ये किस परकार से essential amino acid को, non-essential amino acid को बना सकता है, यहाँ पर एक chart दिखाया गया है, ये chart जो amino acid का जो metabolism है, इसका सबसे best है, इसको आपको ध्यान में रखना ही है, जो सबसे मेत्वपूर्ण है, सबसे पहले, जो amino acid है, वो कहां से आएंगे, वो हमने जो protein खाया है, जो diet में हमने जो protein लिया है, वहां से आएगा, इसके अलावा हमारी body में, जो पहले से protein है, उस से आएगा, protein का finally जो product है, वो amino acid होता है, तो amino acid हो सकता है, इनका बहुत से यह हो सकता है, कि यह protein का निर्माण करे, यानि यह, एनाबोलिस्म प्रक्रिया को कर सकते हैं, या synthesis of N compounds, और nitrogen sources, जो भी compound है, उनका निर्माण भी कर सकते हैं, इसके अलावा, trans amination के द्वारा, amino acid के, trans amination के द्वारा, keto acid का निर्माण कर सकते हैं, जो हमने देखा ही है यहाँ पर, कि यह amino acid से, trans amination की reaction के द्वारा, keto acid का निर्माण कर रहे हैं, और keto acid, energy generate करने में, glucose बनाने में, fat बनाने में, और non essential amino acid को बनाने में, योगदान देते हैं, लेकिन अब यहाँ पर, trans amination में, हम यह बात ध्यान रखेंगे, जो यह amino acid है, उसका amino group, alpha keto glutrate को जाता है, जो की, बाद में जाकर इसको, glutamate में बदल देता है, और जो keto glutrate है, वो keto acid में, convert हो जाता है, यही trans amination है, समझेंगे इसको, glutamate का आगे, deamination होने से, ammonia निकलता है, ammonia का आगे जाकर, urea में, conversion हो जाता है, अब हम, इन reactions को समझते हैं, amino acid की सबसे पहले हम, catabolism reactions को समझते हैं, जिसमें, deamination है, deamination, क्या हुआ, यहनि जो, amino acid है, उसमें से, amino group हटेगा, देखेंगे, in this process, amino groups are removed from amino acid, जो amino group है, वो amino acid से हटा दिये जाते हैं, जिससे क्या होगा, resulting in the formation of corresponding keto acids and ammonia, जिससे, उसके समान, carbon वाले number के keto acid का निर्मान होता है, और ammonia का निर्मान होता है, ammonia का निर्मान कैसे हो गया, क्योंकि उसमें से, हम de-amination कर रहे हैं, amine group को निकाल रहे हैं, amine group finally ammonia में बदलेगा, और ammonia का बाद में, urea में conversion होगा, ये depend करेगा कि कौन से organism की बात हो रही है, कौन से जीव की बात हो रही है, मनुष्य के संदर्व में ammonia, क्योंकि बहुत भी toxic होता है, वो तुरंती यूरिया में convert हो जाता है, लेकिन जो aquatic animal होता है, उनमें ये ammonia में ही रहता है, जो की एक excretive product के रूप में, बोड़ी से बाहर कर दिया जाता है, de-amination की जो प्रक्रिया है, वो दो प्रकार से होती है, यानि de-amination process, by the two types, एक हो गया oxidative de-amination, और दूसरा है hydrolytic de-amination, सबसे पहले जो है oxidative de-amination, आपको थोड़ा सा ये बाइक chemistry वाला part, थोड़ा सा hard लग सकता है, लेकिन है बहुत easy, आप जब इसको समझेंगे, तो बहुत easy लगेगा, जब आप इससे डरते रहेंगे, तो आपको टब भी लगेगा, तो आपको डरना नहीं है, बहुत आसानी से आपको ये प्रक्रिया समझनी है, oxidative de-amination क्या होता है, de-amination प्रक्रिया तो वही होगी, amino group निकलेगा, in oxidative de-amination, amino groups are removed from amino acid, amino acid से क्या हो रहा है, amino group निकल रहा है, जिससे क्या होगा, resulting in the formation of corresponding keto acid and ammonia, जिससे corresponding जो भी, उस समान कार्बन वाले keto acid का निर्माण होगा, और ammonia का निर्माण होगा, example के थूरू भी आप इसको समझ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर amino acid है, एक amino acid है, यहाँ R group का बताया गया, इसका मतलब यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, कोई सा भी amino acid हो सकता है, glycine हो सकता है, valine हो सकता है, जो भी होगा, यहाँ पर enzyme है, amino acid oxidase, oxidase तभी तो oxidation होगा, hydrogen बाहर निकलेगा, so, अब यहाँ पर यह बनेगा amino acids, amino acid का और आगे oxidation होगा, so, यह बनेगा keto acids, तो हमने यहाँ पर ammonia निकाला, एक product और दूसरा जो product है, वो keto acids है, यहाँ पर किसी प्रकार का, कोई carbon यहाँ से release नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ amino groups release हो रहा है, दूसरी जो परक्रिया है, वो है hydrolytic deaminase, इन hydrolytic deaminase, water reacts with the amino groups, इसमें जो पानी होगा वो amino groups से react करेगा, और क्या बनाएगा, वहीं चीज़ें बनाएगा, जो पहले बना रहा था, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, यह water molecule है, enzyme होगा glutamate dehydrogenase, क्योंकि यह glutamate है, तो यहाँ पर hydrogen बाहर निकलेगा, ammonia बाहर निकला एक product, और दूसरा, इसके equivalent जितने भी carbon होगे, उसके equivalent, alpha keto glutaric acid का निर्माण हो जाता है, यहाँ पर dehydration होता है, hydrolytic हो रहा है, इसलिए इसको hydrolytic deamination कह रहे हैं, तो यह दो परक्रिया हो गई, जिसमें आपको समझ में आया, कि एक amino acid से ammonia बाहर निकल रहा है, और एक keto acid का निर्माण हो रहा है, दूसरी जो परक्रिया है, जिसको हम transamination कहते हैं, उसको हम समझते हैं, देखो सब्द हमेशा आपको सब चीज बता देता है, बस आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, transamination, इसमें amino group एक से एक amino acid से निकल कर, दूसरे किसी keto से जुड़कर amino acid का निर्माण करेगा, कैसे करेगा समझते हैं, transfer of an amino group from an amino acid to a keto acid is known as transamination, यानि, जो amino group है, वो एक keto acid पर transfer हो जाएगा, एक keto acid पर transfer हो जाएगा, इसमें जो इंटर कनवर्जन यानि जो आधान परदान जो हो रहा है, वो दो amino acid और दो keto acid हैं, उनके बीच में ये reactions होती है, यानि इसके लिए दो keto acid होते हैं और दो amino acids होते हैं, इनमें इंटर कनवर्जन होता है, catalyzed by a transaminases, जो ये enzyme है, transaminase, इसके दोरा जिसको वर्तमान में amino transferase के नाम से जानते हैं, ये enzymes का group होता है, जिसके दोरा ये reaction संपादित होती है, पहले हम reaction को देख लेते हैं, फिर इसके बाद में बात करते हैं, जैसे की यहां पर ये ketoacid है, ये amino acid है, ये ketoacid है और ये amino acid है, अब सबसे पहले ये जो ketoacid है, इसके पाद में ये ketone जो group है, ये ketoacid है, ये reaction करेगा, यानि ये जो reaction करके, इसमें से ये जो भाग है, ये यहां से हट जाएगा, जिसको हम कहेंगे, अभी देखेंगे, ये यहां से हट कर, जो उपर वाला जो amino acid है, जिसको, जिसके पास में ये amino group है, ये हट कर, इसके पास में चला जाएगा, ये जो है amino group, इसके पास में चला जाएगा, और जो ये, इसका group है, ये इसके पास में चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा, इससे तो, ये ketone acid first का formation हो जाएगा, और इसके द्वारा, इस amino acid second का निर्मान हो जाता है, दूसरे amino acid को दिया और ये amino acid है इसने अपना amino group ketone को दिया तो इस amino acid से तो keto acid का निर्माण हुआ और इस keto acid से amino acid का निर्माण हो जाता है तो एक keto से ketone group एक से transfer होकर दूसरे amino acid पर जा रहा है और दूसरे amino acid से जो amino group है वो किसी और पे जो ketone group है उस पे shift हो रहा है यह है transamination की reaction जैसे कि यहाँ उदारण से हम समझ सकते हैं glutamate के पास में amino group है इस glutamate का conversion जो होगा वो alpha ketoglutrate में होगा यह यह amino group है वो यहाँ से हट जाएगा और यह keto group है यह भी यहाँ से हट जाएगा तो keto group को जोड़ लेता है pyridoxyl phosphate और amino जो group है वो जोड़ लेता है pyridoxamine phosphate जो की एक enzymes हैं यह इस co-engym के साथ में यह group जुड़ जाते हैं और इनको जिस पर transfer करना होता है जिस amino acid पर transfer करना होता है उन groups को यह transfer कर देते हैं जैसे कि यह amino group यहाँ pyruvate वाले molecules पर transfer होकर alanine बनाता है और अगर alanine के उपर amino group को हटा कर keto group जोड़ देते हैं तो वो pyruvate में convert हो जाता है तो एक amino acid दूसरे amino acid में convert करने के लिए यह योगदान करते हैं तो यहाँ पर क्या हुआ transfer of an amino group from an amino acid to keto acid एक जो amino group है वो keto acid में transfer हो रहा है जिससे की यह reaction trans amination कहलाती है all trans aminases require pyredoxal phosphate जो यह trans aminases जो enzyme है यह amino transferase enzyme है यह actually एक single enzyme नहीं होता है enzyme का complex होता है इसके साथ में एक co-enzyme काम करता है जो कि यह pyredoxal phosphate sort में इसको PLP कहते हैं pyredoxal phosphate यह क्या है co-enzyme की तरहे काम करता है and derived from vitamin B6 यह vitamin B6 का derivative होता है और यह conzyme की तरहे कारिक करता है trans amination is very important for redistribution of amino groups यह जो trans amination की जो reaction है वो amino group का redistribution करने में योगदान देती है मैथपून रोल होता है and production of non-essential amino acid और जो non-essential amino acid है उनके निर्मान में भी यह यह उगदान देते हैं क्योंकि एक amino acid दूसरे amino acid में convert होता है it involves both catabolism and anabolism of amino acid आप इस trans amination reaction को दोनों category में रख सकते हैं लेकिन इसका संदर भी यह होना चाहिए कि product क्या बन रहा है जैसे कि यहाँ पर trans amination के दुआरा क्या बन रहा है दूसरे परकार का amino acid बन रहा है लेकिन जो original amino acid है वो तो breakdown हो रहा है तो यह एक तरह से catabolism process भी है और एक anabolism भी यहनी synthesis process भी है all amino acid except lysine, threonine, proline, hydroxy proline participate in trans amination जितने भी amino acid हैं वो सभी participate करते हैं trans amination reaction में लेकिन lysine, threonine, proline और hydroxy proline की structure में कुछ यह से बदलाव होते हैं जिसके करण यह trans amination reaction में participate नहीं करते हैं next हम देखते हैं trans amination की प्रक्रिया के द्वारा कुछ inter conversion हो रहे हैं amino acid का यानि हम जो कह रहे हैं ना कि एक amino acid दूसरे amino acid में convert हो जाता है तो उनके कुछ example देखते हैं जैसे कि alanine एक amino acid है और एक alpha glutarate जो alpha keto glutarate जो एक keto acid है उनका आपस में कैसे प्रकार से convert होगा alanine convert हो जाता है पाइरुवेट में और जो alpha keto glutarate में इसका keto group हट कर यह जो keto group है यह हट कर यहां यह बन जाता है glutamate यानि alanine alpha keto glutarate जब आपस में reaction करते हैं glutamate, pyruvate इसमें trans amination इसमें मदद करता है तो pyruvate बनता है और glutamate बनता है यानि alanine से क्या बन गया glutamate बन गया ऐसे ही aspartate, alpha keto glutarate से oxyloacetic acid और glutamate बन गया यानि aspartate से क्या बना है glutamate बन गया ऐसे ही हमारे पास और भी example है जिससे glutamate acid है, oxyloacetic acid है जो कि एक keto acid है इससे alpha keto glutarate बन रहा है और aspartic acid भी बन रहा है यानि glutamate acid से aspartic acid बन रहा है यानि यहाँ पर interconversion हो रहा है amino acid का transamination reaction के द्वारा अब next है amino acid का ketabolism की तीसरी जो पर क्रिया है उसके बारे में decarboxylation जो कि हम इसको इस परकार से समझते हैं कि decarboxylation यानि जो carboxyl group है उसको जो amino acid है उससे अटाए जाएगा तो कैसे अटाए जाएगा decarboxylation is a chemical reaction that removes of carboxyl group and releases carbon dioxide जो carboxyl group है वो carbon dioxide यानि CO2 के form में release कर दिया जाता है बाहर कर दिया जाता है the process of decarboxylation happen by decarboxylase enzyme जो decarboxylase enzymes हैं अलग-अलग प्रकार के उनके द्वारा decarboxylation के प्रक्रिया होगी यानि एक amino acid से CO2 हम बाहर निका लेंगे the enzyme pyridoxal phosphatase act as coenzymes इसमें भी pyridoxal जो phosphatase है वो coenzyme की तरह काम करते हैं by this process decarboxylation biogenic amine produce इसमें biogenic amine produce होते हैं ये हमारे पास इस प्रक्रिया के द्वारा amino acid के जो catabolism की ये जो decarboxylation प्रक्रिया है इसके द्वारा कुछ biogenic amine का निर्माण हो रहा है जैसे की GABA amino butyric acid जिसकों GABA short में कहते हैं histamine का निर्माण जो होता है वो amino acid के decarboxylation द्वारा होता है dopamine dopamine का निर्माण भी ऐसे ही होता है decarboxylation ते आपको ये नाम द्यान रखना है GABA gamma amino butyric acid ये form by decarboxylation of glutamic acid glutamic acid के decarboxylation की प्रक्रिया के द्वारा इसका निर्माण होता है यानि glutamic acid के decarboxylation इसमें CO2 जब बहार निकलती है तब GABA का निर्माण होता है जो एक neurotransmitter है histamine form by decarboxylation of histamine जो histamine है इसका निर्माण histamine के decarboxylation द्वारा होता है dopamine form by decarboxylation of dopa dopa के decarboxylation चे डोपामीन का निर्माण होता है dopa के फुलपोम होती है di, hydroxy, phenyl, ethyl, amine कई बार पूछ लेते हैं इसलिए आप ध्यान रखेंगे और dopa का निर्माण amino acid के द्वारा होता है अब हम देखते हैं fat of carbon skeleton carbon skeleton का fat क्या होगा amino group का fat तो ammonia और ammonia के बार में urea लेकिन जो carbon है इसका skeleton जो carbon जो amino acid में जो carbon का skeleton है जो carboxyl group है उसका future क्या होगा वो कहा कहा participate करता है तो सबसे पहले हम ये जो cycle आपको बीच में जो दिखाए दे रहा है ये TCA cycle है क्रेप cycle है so TCA cycle में pyruvate प्रवेस करता है लेकिन जो pyruvate का जो निर्माण हो सकता है वो alanine से, cistine से, glycine से, serine, threonine, tryptophan, in amino acid से pyruvate का निर्माण होता है ये pyruvate का fat हम जानते हैं कि वो acetal-co-A में जा सकता है या acetal-co-A में भी बदल सकता है इसमें जो pyruvate है वो oxaloacetate में भी convert होता कर है और citrate में भी convert हो सकता है लेकिन किस रूप में? Acetyl Co A बनता है पहले और फिर इसके बाद भी citrate बनता है तो यह यह कहें कि जो amino acids हैं यह participate करते हैं जो क्रेप cycle है उसके intermediate जो carbon skeleton है यानि इनके पास जो ketone group है उनको बनाने में यानि जैसे कि Acetyl Co A उसका निर्माण Isolusine, Leucine और Tryptophan से होता है Aceto Acetyl Co A का निर्माण Leucine, Lysine, Phenylalanine, Tryptophan और Tyrosine इनके द्वारा होता है ऐसे ही Oxalocetic का निर्माण Asparazine and Aspartate से होता है Fumarate का निर्माण Aspartate, Phenylalanine और Tyrosine के द्वारा होता है Succinyl Co A का निर्माण Isolusine, Methionine and Welline के द्वारा होता है Alpha Ketoglutrate का निर्माण Arginine, Glutamate, Glutamine, Sterine and Proline In Aminocid के द्वारा होता है यहाँ आपको यह सब बाते याद रहे तो बहुत ही अच्छा है नहीं याद रहे तो भी कोई प्रोलम नहीं है आपको यह बताना है कि जो अमारा कार्बन, जो Aminocid में जो कार्बन है कार्बोक्सिल ग्रूप है उसका फेट क्या होगा तो आप इसके माद्दम से कि वो क्रेप साइकल में अलग-लग कॉम्पोनेंट में अपना योगदान देता है यह बता देंगे तो भी इनफ होगा तो यह बात हुई कि Aminocid का जो कार्बन स्क्लटन है उसका फ्यूचर क्या होगा और इसके अलावा जो Aminocid का जो Anabolism प्रक्रिया है जो Aminocid की जो Anabolic Process है यानि उसमे Anabolism में क्या होता है Aminocid आपस में जुड़कर जैसे Aminocid आपस में जुड़कर प्रोटीन का निर्मान करते हैं और प्रोटीन के हमारे बोड़ी में कई रोल्स होते हैं तो इस प्रकार हमें इस वीडियो में जो Aminocid है उसके Metabolism के बारे में जानकरी प्राप्त की Thank you